Good morning. Daily current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज इस क्लास में मैं 11 जुलाई के current affairs और कुछ static gk के महत्वपूर्ण टॉपिक इस क्लास में देखने वाला हूँ और यह ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यूजफुल क्लास है। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि क्लास को मेरे साथ एंड तक लेना, बीच में क्लास को छोड़ना मत। अब मैं क्लास की स्टार्ट करता हूँ राष्ट्रीय समाचार के साथ कि इसमें राष्ट्रीय समाचार है कि गृह मंत्री अमित शाह हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने स्वामी रामानुजाचार्य की स्टैचू ऑफ पीस का वर्चुअल अनावरण किया है। स्टैचू ऑफ पीस जो है वह स्वामी रामानुजाचार्य से संबंधित है, याद रखना। और इसको डिटेल से देख लेते हैं कि अमित शाह ने श्रीनगर में सोनवाड़ क्षेत्र के एक मंदिर में स्थित स्वामी रामानुजाचार्य की शांति की प्रतिमा का अनावरण किया है। और आपको बता दूँ कि जो रामानुजाचार्य हैं इन्हें रामानुज के नाम से भी जाना जाता है और यह एक महान विचारक, दार्शनिक और समाज सुधारक थे। और इनका जन्म जो हुआ था तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में हुआ था। इनका जो दक्षिण भारतीय ब्राह्मण थे और इन्होंने छुआछूत का छुआछूत का घनघोर विरोध किया था, इन्होंने घोर विरोध किया था, ठीक है। और ये वैष्णव धर्म के अनुयायी थे और, और लोगों को मोक्ष के सिद्धांत सिखाते थे। आपको बता दूँ कि इनके द्वारा एक संप्रदाय दिया गया था, श्री संप्रदाय। श्री संप्रदाय से संबंधित थे श्री रामानुजाचार्य। और इन्होंने जो एक सिद्धांत था श्री, इनके द्वारा एक सिद्धांत विशिष्टाद्वैतवाद का सिद्धांत भी दिया गया था। विशिष्टाद्वैतवाद, याद रखना, विशिष्टाद्वैतवाद का सिद्धांत रामानुज से संबंधित है। आगे न्यूज है, इसमें केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया है। केंद्रीय मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी, इनके द्वारा स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया गया है। आपको बता दूँ कि पीएम स्वनिधि जो योजना है 2020 में शुरू की गई थी और इसकी अब यह 2023 में दूसरी वर्षगांठ मनाई गई है। और इसको आवास और शहरी मामलों के मन, मन, आवास और शहरी मामले, आवास और शहरी मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। और जो हरदीप सिंह पुरी हैं ये आवास और शहरी मामलों के मंत्री हैं और इन्होंने इसका स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया है, ठीक है। और यह महोत्सव जो है 9 जुलाई से लेकर के 31 जुलाई को चलने वाला है। और यह देश के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 75 शहरों में आयोजित किया जाएगा। आगे न्यूज है, इसमें एनईपी यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को क्रियान्वित करने के लिए पीएम ने अखिल भारतीय शिक्षा समागम का शुभारंभ किया है। पीएम जो प्रधानमंत्री मोदी हैं उनके द्वारा अखिल भारतीय शिक्षा समागम का शुभारंभ वाराणसी से किया गया है। इसमें देखते हैं कि नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर अखिल भारतीय शिक्षा नीति समागम का शुभारंभ किया है और इन्होंने इस अवसर पर मदन मोहन मालवीय को भी याद किया है। और इन्होंने दिन की शुरुआत में एलडी कॉलेज में अच्छे पात्र मिड डे मील रसोई का उद्घाटन भी किया है। जो प्रधानमंत्री हैं, इनके द्वारा मिड डे मील रसोई का उद्घाटन भी किया गया है। ये जो कार्यक्रम हुआ है इसमें आपको बता दूँ कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी से पहले जो थी, पुरानी जो पॉलिसी थी वो ten plus ten plus two, ten plus two के फॉर्मूले पर इस पर आधारित थी, इस पर आधारित था जो पुरानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी का पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम था टेन प्लस टू पर आधारित था। और न्यू में हो गया है five plus three, five plus three plus three plus four, ये फॉर्मूला हो गया है इसका न्यू एजुकेशन पाठ्यक्रम का। तो इसमें फाइव प्लस थ्री, इसमें five plus three plus three plus four का मतलब बता दूँ मैं आपको कि इसको चार भागों में बांटा गया है। जैसे फाइव है, फाइव का मतलब है तीन से लेकर के आठ वर्ष तक के बच्चों को इसमें रखा गया है, और तीन का मतलब है आठ से लेकर के ग्यारह वर्ष तक के बच्चों को, और फिर ये जो आगे तीन है इसका मतलब है ग्यारह से लेकर के चौदह वर्ष तक के बच्चों को, और चार का मतलब चौदह से लेकर के अठारह वर्ष तक के बच्चों को, यानी चार भागों में रखा गया है इसके अंतर्गत। आगे देखते हैं, समाचार है राज्य समाचार से संबंधित। यूपी देश में तेरह एक्सप्रेसवे वाला पहला पहला राज्य बन गया है और इसका श्रेय दिया जाता है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को। और यह इसका फ़ायदा राज्य को यह होने वाला है कि यह जो अन्य देश हैं उसके साथ राजमार्ग के द्वारा कनेक्टिविटी में मतलब कनेक्टिविटी में सुधार होगा। और तेरह जो एक्सप्रेस वे हैं ये, इसमें से छः तो एक्सप्रेस वे क्रियाशील हैं और सात एक्सप्रेस वे निर्माणाधीन है। और इस इस इन ये जो तेरह एक्सप्रेस वे हैं इनकी कुल लंबाई है तेरह बत्तीस सौ किलोमीटर, ठीक है। और पहला राज्य बन गया है जिसमें तेरह एक्सप्रेस वे हैं इंडिया का। आगे देखते हैं, पश्चिमी रेलवे ने मुंबई के बांद्रा टर्मिनस को खार स्टेशन से जोड़ने वाला सबसे लंबा स्काई वॉक खोला है। जो पश्चिमी रेलवे है उसने मुंबई के बांद्रा टर्मिनस को खार स्टेशन से जोड़ने के लिए देश का सबसे बड़ा स्काई वॉक खोला है। स्काई वॉक के बारे में बता दूँ, स्काई मतलब आकाश और आकाश वॉक मतलब घूमना, जो आकाश में जो जैसे घूमते हैं तो उसको कहते हैं स्काई वॉक। और स्काई वॉक का मतलब है जो ये रेलवे प्लेटफॉर्म पर बनाया जाता है, यानी एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म को प्लेटफॉर्म को पहुँचने के लिए या सभी प्लेटफॉर्मों को पार पार करने के लिए ये स्काई वॉक बनाए जाते हैं। और इसे डिटेल से देखते हैं कि इसकी जो लंबाई है कुल स्काई वॉक की तीन सौ चौदह किलो तीन सौ चौदह मीटर है और इसकी चौड़ाई चार पॉइंट चार मीटर है, ठीक है। इसकी लंबाई 314 मीटर और चौड़ाई 4.4 मीटर। और इसको बनाने में जो खर्चा हुआ है चौदह करोड़ का खर्चा आया है इसमें। और इसमें जो सामग्री यूज हुई है 510 मीट्रिक टन संरचनात्मक स्टील, 20 मीट्रिक टन सुदृढ़ीकरण स्टील और 240 घन मीटर कंक्रीट का प्रयोग हुआ है इसमें।
आगे न्यूज है इसमें राजस्थान सरकार भारत का पहला स्वास्थ्य अधिकार विधेयक पेश करने जा रही है। जो राजस्थान सरकार है स्वास्थ्य से संबंधित अधिकार विधेयक देश का पहला अधिकार विधेयक पेश करने जा रही है और राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत गहलोत इनके द्वारा शुरू किया जा रहा है, ठीक है। और ये देश का अपनी तरह का पहला पहला वो होगा और इसका उद्देश्य होगा सरकारी और निजी स्वास्थ्य देखभाल प्रदाताओं के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण और सस्ती स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं के लिए प्रतिबद्ध होना है। राजस्थान से संबंधित बता दूँ कि एक चिरंजीवी योजना है, चिरंजीवी, यह राजस्थान से ही संबंधित है और इसमें दस लाख तक का बीमा दिया जाता है, ठीक है। और यह देखो राजस्थान के जो राज्यपाल हैं वो कलराज मिश्र हैं, राजधानी राजस्थान की जयपुर है, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री हैं। आगे देखते हैं इसमें कि त्रिपुरा में खारची महोत्सव शुरू किया गया है। क्वेश्चन में पूछा जाता है कि वो खारची उत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो याद रखना त्रिपुरा से संबंधित है यह, और यह एक सप्ताह तक चलने वाला पारंपरिक महोत्सव है और इसमें चौदह देवी देवताओं की प्रार्थना की जाती है। और त्रिपुरा के पूर्वी बाहरी इलाके में खरियपुर में हजारों भक्त यहाँ पर आकर के जुटते हैं और इसकी पूजा जो है आदिवासियों के द्वारा की जाती है, यानी यह एक मुख्य रूप से आदिवासी त्यौहार है। और इस और इस इसमें जो इसकी उत्पत्ति है हिंदू धर्म से ही मानी जाती है, ठीक है। और इसमें भारत और बांग्लादेश के भी भक्त और साधु इसमें भाग लेते हैं आकर के। त्रिपुरा के बारे में बता दूँ कि त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है और यहाँ के मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक शाह हैं और राज्यपाल हैं यहाँ के सत्यदेव नारायण आर्य। आगे न्यूज है नियुक्ति समाचार से संबंधित कि आर के गुप्ता को उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। आर के गुप्ता को उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। आपको बता दूँ मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार हैं, पच्चीसवें नंबर के हैं वो राजीव कुमार, और आर के गुप्ता को उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। और यह कार्य और यह जो नियुक्ति की नियुक्ति का आदेश जो जारी किया गया है यह कार्मिक मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। और इस इसके बारे में और समझ लो कि यह स्थान लेंगे टी श्रीकांत का स्थान लेंगे, ठीक है। और इनका जो कार्यकाल रहने वाला है अगले साल तक, यानी 2024 28 फरवरी तक इनका कार्यकाल रहने वाला है। आगे देखते हैं कि मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और चुनाव आयुक्त हैं अनूप चंद्र पांडे। आगे देखते हैं बैंकिंग समाचार से संबंधित न्यूज है कि भारतीय वायुसेना और पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक ने पीएम पीएनबी रक्षक प्लस योजना के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। जो पीएनबी रक्षक प्लस योजना है इसके लिए भारतीय वायुसेना और पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। इसमें और देखते हैं डिटेल से।
इतना ही है कि पंजाब नेशनल बैंक और एयरफोर्स ने मिलकर के इस पर हस्ताक्षर किया है। ये जो मलेशिया ओपन से संबंधित ये न्यूज़ है, ये इसमें कुछ गलती हो गई है टाइप करने में, तो इसको अगली क्लास में लेकर के आऊँगा दोबारा से। चलो आगे देखते हैं। इसमें क्वेश्चन है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल से संबंधित है कि 27 सितंबर से 10 अक्टूबर तक गुजरात में खेले जाएंगे। जो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल होंगे 27 सितंबर से 10 अक्टूबर तक गुजरात में खेले जाएंगे। और देखते हैं इसमें देखो कि गुजरात के मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल। भूपेंद्र पटेल इनके द्वारा घोषणा की गई है कि छत्तीसवें जो राष्ट्रीय खेले हैं वो 27 सितंबर से लेकर के 10 अक्टूबर तक गुजरात में आयोजित की जाएंगे। आपको बता दूं इंपॉर्टेंट पॉइंट कि 2020 से जो कोरोना वायरस हुआ था उसकी वजह से ये खेल नहीं हुए थे। और यह पिछले और जो पिछला पिछला जो राष्ट्रीय खेल हुआ था वो दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह में केरल में हुआ था, यानी सात वर्ष के अंतराल के बाद ये दो ये जो गुजरात में हो रहे हैं ये सात वर्ष के बाद हो रहे हैं। आगे देखते हैं विधिक समाचार से संबंधित है कि मिशन कुशल कर्मी, ये मिशन कुशल कर्मी जो है निर्माण श्रमिकों के कौशल में सुधार के लिए दिल्ली सरकार की योजना है। इसमें देखते हैं कि दिल्ली के उप उप मुख्यमंत्री हैं मनीष सिसोदिया ने निर्माण श्रमिकों की उनकी क्षमताओं में सुधार करने में मदद करने के लिए मिशन कुशल कर्मी की शुरुआत की है। जो दिल्ली के उप उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया हैं उनके द्वारा मिशन कुशल कर्मी की शुरुआत की गई है। और आपको बता दूं कि दिल्ली सरकार ने दिल्ली कौशल और उद्यमिता विश्वविद्यालय यानी डीएसईयू और दिल्ली भवन और अन्य निर्माण श्रमिक कल्याण कल्याण बोर्ड की सहायता से इस कार्यक्रम को विकसित किया है। आगे देखो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल हैं, आम आदमी पार्टी से संबंधित हैं ये सभी। आगे देखते हैं संग्रहालयों के आपदा प्रबंधन पर दो दिवसीय प्रशिक्षण राष्ट्रपति भवन में आयोजित किया गया है। संग्रहालयों के आपदा प्रबंधन और दो दिवसीय प्रशिक्षण राष्ट्रपति भवन में आयोजित किया गया है। आपको बता दूं कि राष्ट्रपति भवन जो है इसका पहले जो नाम था वायसराय हाउस था इसका नाम जो था, और इसकी जो स्थापना की गई थी जब दिल्ली की घोषणा हुई थी राजधानी बनाने के लिए कोलकाता से दिल्ली 1911 में और 1912 से दिल्ली बन गई थी राजधानी, तो तभी इसका निर्माण कार्य चालू हो गया था। और इसका जो वास्तुकार था, इसका जो डिजाइन तैयार किया था एडविन लुटियस के द्वारा तैयार किया गया था इसको। और इसमें जो राष्ट्रपति भवन है इसमें कुल 340 कमरे हैं।
आगे देखते हैं कि राष्ट्रपति भवन ने राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान के सहयोग से संग्रहालय और विरासत भवनों के आपदा प्रबंधन पर एक कार्यकाला कार्यशाला का आयोजन किया है। ठीक है, तो आज ये 11 जुलाई के current affairs थे महत्वपूर्ण, मैंने आपके सामने डिस्कस किया। आपको आप बताइए कैसे लगे आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कैसे अच्छे, कोई कमी या जो कुछ भी हो बताइए। और अगर अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को प्लीज़ Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।